IPL 2025 auction नवंबर के मध्य होने वाला है। बीते 31 अक्टूबर को ही सभी फ्रेंचाइजियों ने रिटेंशन लिस्ट जारी कर दी। कई खिलाड़ियों को रिटेन होने का मौका मिला, जबकि कई खिलाड़ियों को रिलीज कर दिया गया। अब ipl auction को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है। इस बार होने वाली ipl nilami के लिए bcci ने Venue चुन लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक IPL 2025 mega auction Saudi अरब की राजधानी रियाद में होने वाला है। कुछ दिन पहले ही मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया था कि bcci लंदन और सऊदी अरब में से किसी एक जगह पर auction आयोजित करवा सकती है, लेकिन अब bcci ने रियाद को चुन लिया है। बस इसका आधिकारिक ऐलान होना बाकी है। रिपोर्ट्स की माने तो IPL 2025 auction का आयोजन 24 और 25 नवंबर को होगा, लेकिन bcci ने अभी तक इस बात की पुष्टि नहीं की है। इस बार mega auction में कई स्टार खिलाड़ी हिस्सा लेंगे। ऋषभ पंत के अलावा श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, जोश बटलर सहित कई बड़े खिलाड़ियों पर दाव लगेगा। पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स auction के जरिए अपने नए कप्तान का चुनाव कर सकती है। bcci ने IPL 2025 से पहले सभी फ्रेंचाइजियों के पर्स बढ़ाए थे। पहले प्रत्येक टीमों के पर्स में 100 करोड़ का बजट रहता था, लेकिन नए नियम के मुताबिक अब फ्रेंचाइजियों को 125 करोड़ का बजट दिया गया है। रिटेंशन के बाद सबसे ज्यादा पैसे पंजाब किंग्स के पास हैं। पंजाब के पास mega auction के लिए एक सौ दस दशमलव पाँच रुपए की पर्स वैल्यू बाकी रह गई है। आरसीबी के पास तिरासी करोड़ रुपए हैं। एसआरएच के पास 45 करोड़, एलएसजी के पास 69 करोड़, राजस्थान के पास 79 करोड़, सीएसके के पास 69 करोड़, वहीं दिल्ली कैपिटल्स के पास 73 करोड़ रुपए की पर्स वैल्यू बची है। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।